नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। पूर्वोत्तर के तीन अहम राज्यों त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड में चुनाव संपन्न हो चुके हैं और अब बारी है दक्षिण के अहम राज्य कर्नाटक की। जी हां, यहां अप्रैल-मई तक चुनाव होने हैं। भाजपा ने गुजरात के बाद कर्नाटक को अपनी हिंदुत्व की नई प्रयोगशाला बना रखा है। भ्रष्टाचार की भी यहां गूंज है। यही वजह है कि पूरे देश की निगाहें इस राज्य पर हैं। यहां काफी हाई वोल्टेज चुनाव होने जा रहा है। तो शुरू करते हैं चुनाव चक्र। आपको बता दूं कि यहां 2018 में बहुमत में ना आने के बावजूद राज्यपाल ने bjp को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया था, लेकिन आखिरी समय तक bjp के B. S. Yediyurappa बहुमत नहीं जुटा सके और इस्तीफा देना पड़ा। इसके बाद मई 2018 में ही कांग्रेस और जेडीएस यानी जनता दल सेकुलर ने मिलकर सरकार बनाई। बड़ा दल होने के बावजूद कांग्रेस ने जेडीएस को राज्य की कमान सौंपी और मुख्यमंत्री बने जेडीएस के एचडी कुमार स्वामी, एचडी देवगौड़ा के बेटे। लेकिन यह सरकार भी ज्यादा दिन नहीं चल पाई, या कहिए कि चलने नहीं दी गई, और जुलाई 2019 में फिर भाजपा सत्ता में लौट आई और B. S. Yediyurappa ने एक बार फिर कर्नाटक के मुख्यमंत्री की शपथ ली। इससे जरा पहले 2019 में अप्रैल में हुए लोकसभा चुनाव में bjp ने कर्नाटक में अच्छी सफलता हासिल की और कुल 28 सीटों में से 25 सीटें जीती, जबकि कांग्रेस केवल 2 सीटों पर सिमट गई। तब से और खासकर 2022 से यहां हिंदुत्व की ऐसी लहर चलाई गई है कि अब हर बात पर हिंदू मुस्लिम किया जा रहा है, चाहे वो हिजाब का मामला हो या कोई और। यहां लोगों को हर दिन नफरत या घृणा आधारित कोई ना कोई मुद्दा थमा दिया जाता है और यह सब सरकार और सत्तारूढ़ दल के स्तर पर हो रहा है। इस समय राज्य के मुख्यमंत्री हैं bjp के Basavaraj Bommai. जुलाई 2021 में येदियुरप्पा को हटाकर राज्य की कमान बोम्मई को सौंप दी गई थी। तो कर्नाटक में 2018 में सीटों का गणित जरा देख लेते हैं ताकि 2023 का सुराग लगे। हालांकि अब यहां नजारा बदल चुका है। कर्नाटक विधानसभा में कुल सीटें हैं 224।
बहुमत का आंकड़ा होता है 113 यानी 113। 2018 में भारतीय जनता पार्टी ने यहां पाई 104 सीटें, वो बहुमत से कुछ पहले रुक गई। कांग्रेस के हिस्से आई 80 सीटें और जनता दल सेकुलर यानी जेडीएस ने पाई सैंतीस सीटें, अदर्स तीन पर। बहुमत ना पाने के बावजूद सबसे बड़ी पार्टी होने के आधार पर राज्यपाल ने bjp को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया, जबकि कांग्रेस और जेडीएस जो 80 और सैंतीस सीटें पाई थी, इन्होंने कहा कि हम गठबंधन कर रहे हैं और इन्होंने भी दावा राज्यपाल के सामने पेश किया सरकार बनाने के लिए। बहुमत का आंकड़ा इनके पास था, बहुमत का आंकड़ा जैसे मैंने बताया 113, इनके पास दोनों को मिलाकर बैठ रहे थे 117 सीटें। लेकिन राज्यपाल ने न्योता दिया भारतीय जनता पार्टी को। लेकिन फ्लोर टेस्ट से पहले, विश्वास मत से पहले, काफी वैसे पहले विश्वास मत के लिए काफी समय दिया गया, फिर उसमें जदोजहद हुई, कोर्ट का हस्तक्षेप हुआ, कम कम समय मिला, 24 घंटे में फिर बहुमत साबित करने के लिए कहा गया। येदियुरप्पा ने विश्वास मत हासिल करने से फ्लोर टेस्ट से पहले ही अपना इस्तीफा दे दिया। उसके बाद सरकार बनी कांग्रेस और जेडीएस की मिलकर। मुख्यमंत्री बनाए गए कुमार स्वामी। आपको वोट शेयर भी बता दें, वोट शेयर भारतीय जनता पार्टी को 104 सीटें भले ही मिली, लेकिन वोट शेयर था 36.57। सीटें ज्यादा हैं, लेकिन कांग्रेस जिस पर 80 सीटें हैं उसे वोट शेयर मिला अड़तीस दशमलव चार जीरो। bjp से ज्यादा वोट शेयर मिला। आपको बता दें कि 2018 से पहले कर्नाटक में कांग्रेस की ही सरकार थी, सिद्धरमैया मुख्यमंत्री थे। अब आपको लिए चलते हैं आगे की ओर, बताते हैं कि जेडीएस और कांग्रेस इन दोनों को मिलने पर आपने देखा कि करीब सत्तावन फीसदी वोट शेयर इन दोनों का बन रहा है और भारतीय जनता जनता पार्टी के पास था केवल छत्तीस दशमलव पांच सात। लेकिन आज ये दोनों जो बड़ी पार्टियां हैं, दो जिन्होंने सरकार बनाई थी, उसके बाद एक बार फिर समीकरण पलटे, कांग्रेस और जेडीएस की सरकार गिर गई और फिर भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आ गई। जैसे मैंने बताया कि मुख्यमंत्री हैं Basavaraj Bommai. तो कर्नाटक का ये कुल हाल है, वहां भ्रष्टाचार, हिंदुत्व, हिजाब, ये सब इतना ज्यादा चल रहा है कि एक हाई वोल्टेज वहां पर लगभग पूर्वोत्तर के चुनाव से पहले ही bjp ने बहुत बड़े स्तर पर तैयारी अपनी शुरू कर दी है, जो अब चुनाव होने जा रहे हैं अप्रैल या मई में। मई तक वहां का विधानसभा का कार्यकाल है। तो कर्नाटक का ताज़ा हाल लेंगे बेंगलुरु में मौजूद हमारे संवाददाता निखिल करियप्पा से। तो हमारे साथ जुड़ गए हैं बेंगलुरु से हमारे संवाददाता निखिल करियप्पा। निखिल जी, हम अभी 2018 का ब्यौरा मैंने दर्शकों को दिया, किस तरह का सीटों का गणित था, कैसा सियासी हलचल रही, कैसा जोड़ तोड़ हुआ, bjp की सरकार बनी, फिर कांग्रेस और जेडीएस की सरकार बनी, उसके बाद फिर वो सरकार गिरी और फिर bjp सत्ता में आ गई। लगातार हम 2018 से और फिर कोविड दौर में और उसके बाद 21-22 लगातार वहां एक बड़ा हाई वोल्टेज ड्रामा देख रहे हैं। बहुत सियासी, बहुत गर्म है वहां ज़मीन, वहां हिंदुत्व का मसला है, वहां भ्रष्टाचार का मसला है। आप कैसा सियासी माहौल देख रहे हैं? अभी amit shah दौरे कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम 136 सीट जीतेंगे। वहाँ का सियासी माहौल क्या है? और फिर मैं आपसे सामाजिक माहौल, जनता की राय, इस बारे में बात करूंगा। आज थोड़ा सा इंट्रो के तौर पर आप हमें बताइए।
जी, तो अभी हाल ये है कि bjp अपनी ग्राउंड होल्ड करने की कोशिश कर रही है और कांग्रेस लगातार उन पे भ्रष्टाचार के मुद्दे पर अटैक कर रहे हैं। तो अभी अभी कुछ दिन पहले एक नया आरोप आया है एक bjp एमएलए के ऊपर, जिनका नाम है Madal Virupakshappa. तो एक लोकायुक्ता रेड में उनके बेटे पकड़ा पकड़े गए थे जब वो अलेजिडली 40 लाख का रिश्वत ले रहे थे। तो ये एमएलए केएसडीएल का चेयरमैन है। केएसडीएल है Karnataka soaps and detergents limited, एक पीएसयू, और ये एमएलए माडल जी ये केएसडीएल के चेयरमैन थे। तो उनके ऑफिस में ही उनके बेटे पकड़े गए थे। जो भी रिश्वत दे रहा था उन्होंने बेसिकली लोकायुक्ता में कंप्लेंट किया था और लोकायुक्ता ने एक एक स्टिंग ऑपरेशन जैसे एक ट्रैप सेट किया था और उनके ऑफिस में ही उनको पकड़ा था जब वो 40 लाख का रिश्वत ले रहे थे। और फिर उनके घर से छह करोड़ का कैश भी निकला है। तो एमएलए माडल जी ये उन्हें उन्होंने ये बोला है कि ये इनका कमाया हुआ पैसा है, यानी कि इनका एक अरकनट बिजनेस का प्रोसीड्स है और ये बोल रहे हैं कि ये प्रोसीड्स ऑफ क्राइम नहीं है, ये हमारा खुद का पैसा है, हमारा बिजनेस का प्रोसीड्स है। तो अब फिलहाल ये माहौल है कि
और सरकार सरकार मुख्यमंत्री बोल रहे हैं, वो उनके समर्थन में खड़े हैं या कुछ कार्रवाई के लिए संकेत हैं?
मुख्यमंत्री ये कह रहे हैं कि जो भी एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन होगा। तो वो कह रहे हैं कि इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन के बाद, इंडिपेंडेंट और अनबायस्ड इन्वेस्टिगेशन के बाद जो भी निकलेगा पार्टी सहमत होगी, जो भी उसका रिपोर्ट होगा वो फॉलो करेंगे, ऐसे बोल रहे हैं।
मतलब इंतजार करेंगे वो एक तरह से।
जी जी, जो अभी फिलहाल सीएम है बोम्मई जी, वो कह रहे हैं कि वो वेट करेंगे एक इंडिपेंडेंट रिपोर्ट के लिए और उसके ऊपर उसके आधार पे वो रिएक्ट करेंगे।
जी। अब ये इंडिपेंडेंट कितनी इंडिपेंडेंट होगी ये देखने वाली बात होगी, ये कमेटी बनती है कैसी बनती है, क्योंकि दूसरे, मैं बता दूं अपने दर्शकों को, दूसरे राज्यों राज्यों में थोड़ा सा भी एलिगेशन, थोड़े से भी आरोप लगते ही गिरफ्तारियां हो रही हैं, जेल में डाला जा रहा है।
जी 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 जी, क्योंकि एक और करप्शन था जी,
एक लगातार ईडी, सीबीआई, हर जगह रेड, ये लोकायुक्त ने यहाँ कार्रवाई की। अब उस पर देखना है कि bjp उसे किस तरह से उससे अपना पल्ला झाड़ती है या बचाव करती है। जी।
उनके बेटे अभी जेल में हैं, लेकिन एमएलए एमएलए को एंटिसिपेटरी बेल मिला है। तो वो भी हम रिसेंटली एक अभी अभी शायद आज ही हमने एक स्टोरी पब्लिश किया है कि एडवोकेट्स एसोसिएशन ने chief justice of India Chandrachud ji को एक खत लिखा है और उन्होंने कंप्लेन किया है कि एमएलए को वीआईपी ट्रीटमेंट मिल रहा है, कि उन्होंने बेसिकली शायद छह तारीख को फाइल किया था एंटिसिपेटरी बेल और सात तारीख को उनको हियरिंग भी मिली, वो लिस्ट भी हो गया और एंटिसिपेटरी बेल भी मिल गया उनको एक दिन में।
जी जी जी।
तो अभी अभी एडवोकेट्स एसोसिएशन ने कंप्लेन किया है और एक खत लिखा है कि बहुत सारे जुडिशियल इश्यूज है, डिलेज है दूसरे कॉमन मैन के लिए, तो वो काफी महीने या काफी साल वेट करते हैं उनके मैटर पोस्ट होने के लिए, लिस्ट होने के लिए, लेकिन ये वीआईपी, स्पेशल वीआईपी लेन।
हाँ, तो निखिल, मैं ये पूछूंगा तो कर्नाटक में भ्रष्टाचार का मुद्दा काफी बड़ा एक मुद्दा है, लगातार इस तरह से कहा जा रहा है, तो और भी कुछ घटनाएं, कुछ आरोप, क्योंकि लगातार कहा जाता है कि भ्रष्टाचार बहुत ज्यादा वहां खुले तौर पर दिखाई दे रहा है।
जी जी जी, तो इससे पहले बीजे bjp के खिलाफ जो भ्रष्टाचार के आरोप है, ये पहले कांग्रेस ने नहीं उठाया था, बल्कि एक प्राइवेट बॉडी ने उठाया था जो कॉन्ट्रैक्टर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन। तो इन्होंने पहले 2021 में पीएम मोदी जी को एक खत लिखा जिसमें ये आरोप लगाया कि bjp के एमएलएज और जो मिनिस्टर्स हैं वो 40 परसेंट कमीशन मांग रहे थे टेंडर्स पास करने के लिए या पेमेंट्स रिलीज करने के लिए। तो उन्होंने एक शिकायत दर्ज किया कि कॉन्ट्रैक्टर्स कोई मुनाफा नहीं कमा रहे हैं, क्योंकि अगर वो 40 परसेंट कमीशन देंगे तो क्या बचता है, उनको कोई प्रॉफिट नहीं मिलेगा। और फाइनली वर्क्स भी का स्थिति भी आप सोच सकते हैं कि अगर वो 40 परसेंट दे रहे हैं तो फाइनल एग्जीक्यूशन कैसा होगा।
बिल्कुल।
तो ये जो है कांग्रेस ने इस पे क्या कहते हैं थोड़ा हाँ आगे बढ़ाया है।
आगे बढ़कर, हाँ,
और ये मामला और गंभीर हो गया जब इनके पार्टी के सपोर्टर।
उन पे भ्रष्टाचार का आरोप लगाया था। तो एक कॉन्ट्रैक्टर था जिसका नाम था संतोष पाटिल, बेलगावी ज़िले से। उन्होंने एक एक्सट्रीम, उनको एक एक्सट्रीम स्टेप लेना पड़ा क्योंकि उनका पेमेंट्स नहीं आ रहा था। तो उन्होंने सुसाइड किया और उनके सुसाइड नोट में bjp minister K S Eshwarappa का नाम मेंशन किया था कि उन्होंने इनका पेमेंट ब्लॉक कर रखा है क्योंकि ये 40 परसेंट कमीशन नहीं दे पा रहे थे। उन्होंने उनका पूरा लाइफ सेविंग्स उनके गाँव में एक रोड बनाने के लिए उस पर लगा था शायद तीन चार करोड़ ऐसा कुछ। और वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो पेमेंट आएगा सरकार की तरफ़ से, लेकिन वो पेमेंट रिलीज़ नहीं हो रहा था क्योंकि ये वो कमीशन नहीं दे पा रहा था, क्योंकि उसका और कोई लाइफ सेविंग्स था नहीं, पूरा इस प्रोजेक्ट पे डाल दिया था। तो इसके बाद उन्होंने उडुपी एक, उडुपी उडुपी ज़िले में एक एक होम स्टे में उन्हें उन, उन्होंने ये एक्सट्रीम स्टेप लिया और ये सुसाइड नोट में उनका नाम
तो निखिल, हम क्योंकि आज कर्नाटक पर हम पहली बार बात कर रहे हैं और एक लंबा भी हमारे पास समय है, कुछ समय तो है ही, अप्रैल या मई, अप्रैल लास्ट में या मई की शुरुआत में वहाँ चुनाव होने हैं।
जी।
वहाँ इसी वजह से शायद भ्रष्टाचार का ये मुद्दा इतना बड़ा हो गया कि वहाँ कमीशन, गवर्नमेंट, फोर्टी परसेंट गवर्नमेंट ऐसे नाम दिए जाने लगे हैं। एक और मुद्दा है वहाँ लगातार जिस तरह से एक बंटवारे का एक ज़मीन तैयार की जा रही है, हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिकता, इसे कैसे आ, किस तरह का वहाँ माहौल है और इसे इससे लड़ने के लिए चाहे वो विपक्ष है चाहे वो सिविल सोसाइटी है, वो किस तरह से आपको दिखाई दे रही है, संक्षेप में बताएँ।
तो bjp का एक रिपीटेड अटेम्प्ट था और है स्टेट को पोलराइज करने के लिए रिलीजियस लाइंस पे। तो ऐसा लग रहा है कि इनको डेवलपमेंट के साइड से कुछ है नहीं दिखा दिखाने के लिए तो वो ज़्यादातर हिंदुत्व के मुद्दे ही उठाते हैं। तो न्यूज़ क्लिक ने रिसेंटली एक स्टोरी किया था जिस जिसमें हम पिछले दो साल में जितने भी कम्युनल इंसिडेंट्स थे हमने पूरा लिस्ट किया था। शायद हम इस डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल सकते हैं शायद, तो आपका व्यूअर्स भी वो देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं वहीं से।
बेशक।
तो bjp में फिलहाल एक लीडरशिप क्राइसिस है। तो येदियुरप्पा जी के अलावा उनमें और, और इस पार्टी में और कोई ऐसे टॉल लीडर्स नहीं है।
और येदियुरप्पा अब चुनाव नहीं लड़ेंगे, अस्सी प्लस हो गए हैं, अस्सी हो गए हैं पूरे, अब उन्होंने कह दिया कि मैं चुनाव नहीं लड़ूँगा।
जी। जी जी। जी।
जी।
उन उन्हों को उन्हें फोर्स किया गया था basically to step down from power. तो शायद आप आपको याद होगा दो तीन साल दो साल पहले उन्होंने वॉलंटरीली रिजाइन किया और उन वो सीएम थे और उनके बाद Basavaraj Bommai जी सीएम बने।
जी।
तो दोनों लिंगायत समुदाय से आते हैं। तो आरएसएस का ये है कि पार्टी से बड़ा और कोई नहीं होना चाहिए और येदियुरप्पा ऐसे लीडर बन रहे थे और हैं। और इस इसके वजह से शायद वो सोच रहे थे कि हमें अब येदियुरप्पा के बियॉन्ड भी सोचना होगा, लेकिन अभी
पर वो नहीं सोच पाए। अभी येदियुरप्पा जी को थोड़ा सा शांत करने के लिए उन्हें संसदीय दल में शामिल किया गया और जो आरएसएस का आपने जिक्र किया कि दक्षिण में येदियुरप्पा तो इधर पूरे उसमें मोदी जी का कद <laughs> अपने आप इतना बड़ा हो रहा है कि आरएसएस अब उसमें तो कुछ कर नहीं सकता।
जी। मार्गदर्शक मंडल जैसे। जी। जी।
जी।
जी जी जी। तो आ, मोदी जी शायद एक एक्सेप्शन है जो पार्टी से बड़ा हो सकते हैं लेकिन उनके अलावा और कोई है नहीं जो जिसको ऐसा प्रिविलेज मिले। तो अगर आपको याद है 2013 में येदियुरप्पा जी bjp छोड़ के उनके एक इंडिपेंडेंट पार्टी शुरू किया था केजेपी।
जी।
ये था शायद कर्नाटका जनता पार्टी। तो बेसिकली उस बार क्या हुआ कि उन ये पार्टी छह सीट मिली उन, इनको लेकिन इनका वोट शेयर दस परसेंट था जो काफ़ी बढ़िया था। और उस चुनाव में 2013 में bjp को सिर्फ़ 40 सीट मिले इसके येदियुरप्पा जी के इस स्टेप के वजह से।
जी।
तो तो जो वोट ट्रांसफ़र हुआ येदियुरप्पा जी के पार्टी को वो बहुत बुरी तरह से उनको हर्ट किया। और it was like a reality check for BJP about the importance of Yediyurappa ji.
तो अब आप कैसा माहौल देख रहे हैं? इधर जा रहा है चुनाव, आप देख रहे हैं कि क्या ये ध्रुवीकरण और यही मुद्दे या वहाँ भ्रष्टाचार, बेरोजगारी ये मुद्दे बन पाएँगे ठीक से?
Um, तो बेसिकली uh, जो लोगों के मुद्दे हैं uh, वो है बेरोजगारी uh, महँगाई प्राइस राइज और नॉर्थ कर्नाटक में ड्रिंकिंग वाटर इश्यूज़ हैं। तो ये है लोगों के मुद्दे। लेकिन कोई भी पार्टी uh, कोई भी पार्टियाँ इनको uh, इस समस्या इस समस्या का हल ढूंढ नहीं पा रहा है। तो जो नॉर्थ कर्नाटक है वहाँ पे एक एक प्रोजेक्ट प्लान किया था जिसका नाम है महादई प्रोजेक्ट। तो बेसिकली एक महादई नदी होता है जिसका ट्रिब्यूटरीज गोवा में भी जाता है और नॉर्थ कर्नाटका पे भी जाता है। तो ये स्टेट गवर्नमेंट प्लान कर रहा था कि वहाँ पे डैम्स बिल्ड करने के लिए ताकि ज़्यादा पानी वहाँ डाइवर्ट हो जाए उत्तर कर्नाटक में डाइवर्ट हो जाए क्योंकि वहाँ पे ड्रॉट हिट रीजन है और एक लिंगायत स्ट्रॉन्ग होल्ड है और वहाँ पे ड्रिंकिंग वाटर इश्यूज़ है सिवियर ड्रिंकिंग वाटर इश्यूज़ तो ये है लोगों के मुद्दे लेकिन इसका हल अभी आ, कोई आ, अभी पाँच साल हो गया कांग्रेस और bjp दोनों पावर में आए हैं लेकिन ये प्रॉब्लम अभी भी है। और
तो निखिल जी, क्योंकि मैंने पहले कहा कि ये पहला एपिसोड है कर्नाटक के ऊपर, दक्षिण भारत को भी उत्तर भारत खासतौर से हिंदी भाषी क्षेत्र के लोग समझेंगे। जैसे हमने पूर्वोत्तर की बात की, ऐसी हम डिटेल में एक एक मुद्दे पर अगले एपिसोड्स में बेरोजगारी का मुद्दा है, महँगाई, जनता के जो मुद्दे हैं, भ्रष्टाचार का मुद्दा एक अलग से पूरा चर्चा करने वाला है कि किस तरह से वहाँ भ्रष्टाचार का बोलबाला हो गया है, जिसके जो bjp बहुत दावा करती थी और जो आंदोलन चला था जन लोकपाल को लेकर और उसको लेकर आए थे भ्रष्टाचार विरोधी, उसके उस पर सवार होकर जिस तरह से पूरे देश में या केंद्र में सत्ता में आई bjp, और अपने अपने राज्यों में वहाँ भ्रष्टाचार, मेघालय में भ्रष्टाचार का आरोप लगाया जिस सरकार में थी bjp, और फिर उसी पार्टी के साथ वो सरकार में गई है वापस। तो हम इस पर बाद में एक एक करके चर्चा करेंगे, आपको हम बुलाते रहेंगे। आप हमारे दर्शकों से इस तरह जो ग्राउंड रियलिटी, ग्राउंड रिपोर्ट है वो साझा करते रहिए। फिलहाल आपका शुक्रिया, धन्यवाद।
Thank you.
तो साथियों, आपने सुना कर्नाटक का हाल हमारे संवाददाता निखिल करियप्पा से। ग्राउंड की रियलिटी, ग्राउंड की रिपोर्ट हम आगे भी आपके पास लेकर आएंगे। आपने देखा कि किस तरह वहां जनता के मुद्दे हैं, बेरोजगारी, महंगाई जो देशव्यापी मुद्दा है, कर्नाटक में मुद्दा है, पीने के पानी का एक बड़ा मुद्दा है, और उसके अलावा भ्रष्टाचार और सांप्रदायिकता, इसके इर्द गिर्द भी राजनीति बहुत तेजी से चली जा रही है, बुन रही है। वहाँ ज़मीन बहुत गर्म है चुनाव के लिहाज से, सांप्रदायिकता के लिहाज से। अब उस उस पे देखना है कि कैसे जनता के मुद्दे सामने आ पाते हैं, कैसे उन पर काम हो पाता है, क्या विकास का मॉडल वहाँ रहा और उसकी हकीकत क्या है। इस पर हम विस्तार से आगे के एपिसोड में बात करेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ, हमारी पत्रकारिता को सहयोग और समर्थन देते रहिए। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वेबसाइट हिंदी और अंग्रेजी को पढ़िए, अपने साथियों से साझा कीजिए। फिलहाल शुक्रिया, धन्यवाद।